अर्ली डिस्चार्ज या सेक्सुअल परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए मार्केट में कई प्रकार की दवाइयाँ अवेलेबल होती है, जैसे कि टैबलेट के फॉर्म में भी आ जाती है, कैप्सूल के फॉर्म में एंड स्प्रे वगैरह भी देखने को मिल जाता है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने वाले हैं जो ना टैबलेट है, ना कैप्सूल है, ना ही स्प्रे है। ये है एक वाइप्स, यानी आपने केवल अपने पेनिस पर इसको लगाना है। सो आज के इस वीडियो में आज जानेंगे हम इसके बारे में, कहाँ से मिलेगा आपको, कितने का है एंड कैसे आपने इसका यूज़ करना है, वो भी हम वीडियो में बताएंगे। सो लास्ट वीडियो को देखते रहिएगा। गाइस, मेरा नाम है अंकुश, आप देख रहे हैं Medical Jankari YouTube channel. Channel पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीडियो को शेयर जरूर करें। गाइस, जिसका नाम है कैनली हेल्थ की तरफ से आ जाता है pleasure delay wipes. Basically Amazon पे आपको मिल जाएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। एंड ये बेसिकली क्यों आपको यूज़ करना चाहिए, बिल्कुल सेफ होता है, इफेक्टली काम करता है। किसी तरीके से आपको जैसे गोलियां आप खाते हो तो निकलना नहीं पड़ता है, किसी तरीके से आपको बॉडी में किसी तरीके के साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। स्प्रे पे कोई आप स्प्रे करते हो तो झंझट बहुत ज़्यादा होता है। वाइप्स का क्या है, सिंपल सा आपने निकालना है और लगाना है बस, और रेडी टू गो। आगे बात करते हैं इसके बारे में। इसमें हम इंग्रेडिएंट्स के बारे में देखते हैं, इसमें आपको मिल जाता है बेंजोकैन। बेसिकली ये भी एक लोकल एनेस्थीसिया ही होता है जो आपके सेंसिटिविटी को ख़त्म कर देता है, सेंसेशन को कम करने में मदद करता है, जिससे टाइमिंग जो होता है बहुत ज़्यादा इस ज़्यादा हो जाता है। अब देखिए टैबलेट में और कैप्सूल को इसके मुकाबले क्यों यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि कैप्सूल को आप निगलोगे, गोली को आप खाओगे तो आधे से एक घंटा लेते हैं। इसका गाइस आप जैसे कि वाइप्स को अप्लाई करते हो अपने पेनिस पे, केवल 2 मिनट के अंदर आपका जो पेनिस है वो बिल्कुल रेडी हो जाता है अपने इंटरकोर्स के लिए। तो जब भी आप इंटरकोर्स करते हो तो केवल 2 मिनट पहले आपने वाइप्स को लगाना है और आप तैयार हो जाते हो। अर्ली डिस्चार्जिंग का प्रॉब्लम जिनके अंदर देखने को मिल जाता है या बेड पे जो लंबे समय तक अच्छे से परफॉर्मेंस नहीं दे पाते हैं, उनके लिए प्लेजर डिले वाइप्स जो होता है वो देखने को मिल जाता है। जिस तरह से देखने को मिल जाएगा आपको, जैसे मैंने बताया अमेजोन में मिल जाएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। तीन सौ रुपये के तकरीबन आपको 3 सैचेट जो होते हैं इसमें दिए जाते हैं। थोड़ा कॉस्टली प्राइस के साथ आता है, लेकिन रिजल्ट आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे मिलेंगे जो कैप्सूल टैबलेट का यूज़ नहीं करना चाहते हैं, आ, क्योंकि वो आपके लीवर पे भी इफेक्ट डालते हैं, किडनी पे इफेक्ट डालते हैं, जिससे आगे चलकर आपको प्रॉब्लम हो जाती है। सो बात करते हैं किस तरीके से आपने यूज़ करना है। बेसिकली एक डब्बे के अंदर आते हैं, लाइक जैसे कॉन्डोम्स वगैरह होते हैं, तो 3 सैचेट जो होते हैं इसमें दिए जाते हैं। आपने सैचेट को पहले फाड़ना है, अपने पेनिस पे जो होता है इस तरीके से जो अगला वाला पार्ट है उस पर अप्लाई करना है एंड हैंड वॉश कर लेना है एंड आप अपना परफॉर्मेंस को रेडी होते हैं। आगे इसका असर जो होता है 2 मिनट के अंदर जो होता है शुरू हो जाता है एंड कम से कम 2 घंटे तक असर बराबर बना रहता है। उसके बाद अगर आप फिर से करना चाहते हो तो दोबारा आप रिपीट जो वाइप्स जो है वो यूज़ कर सकते हैं वो, और उसके बाद अपना जो भी है आप कर सकते हो, कोई इसमें इश्यू की बात नहीं है। साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करें तो वैसे तो कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, ना ही मेल में ना ही फीमेल में। तो अगर आपको कोई एलर्जी हो या खुजली हो, जलन देखने को मिले तो यूज़ ना करें एंड डॉक्टर से इसके बारे में कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए। जिन पुरुषों में डिस्चार्जिंग का दिक्कत होता है, टाइमिंग का प्रॉब्लम होता है, उनके लिए जो होता है प्लेजर डिले वाइप्स जो होता है वो दिया गया है एंड फाइव एक्स तक जो होता है इसका आपको परफॉर्मेंस जो होता है वो बढ़ा देता है।
सो गाइस ये किसी तरीके से कोई स्पॉन्सर नहीं है, इसके रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने को मिले हैं, काफ़ी ज़्यादा रिव्यूज़ मैंने पढ़े हैं इसके बारे में, फिर जाकर मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। सो उम्मीद करूँगा आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। बाय करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, सस्ते में आपको मिल जाएगा। सो वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर करें एंड लाइक जरूर करें। सो मिलता है अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।